तो ये देखो प्यारे बच्चों, इस वाले क्वेश्चन को क्या कहा जा रहा है, ठीक है ना। ये एक अच्छा सा क्वेश्चन है, इसको करो जल्दी। कहता है कि एक रीजन है जिसमें मैग्नेटिक फील्ड दिया हुआ है, ये जो है मैग्नेटिक फील्ड की वैल्यू टू इंटू टेन की पावर माइनस टू tesla है। एक circular coil है जिसकी यहाँ से रेडियस भी दिया हुआ है, उस वैल्यू को मैं हाईलाइट कर देता हूँ, और रेजिस्टेंस भी दिया हुआ है। अब ध्यान देना है कि ये रोटेट कर रहा है, जो एक्सिस है उसको समझना, रोटेट अबाउट एन एक्सिस, वह axis which is perpendicular to magnetic field, मतलब एक्सिस मैग्नेटिक फील्ड के परपेंडिकुलर है, and which is diameter of the coil, मतलब circular coil है, डायमीटर के क्रॉस रोटेट कर रहा है, और वो जो वो डायमीटर है वो मैग्नेटिक फील्ड के परपेंडिकुलर है। इफ द कॉयल रोटेट इतना revolution per minute, revolution per minute frequency है, तो एम्पलीट्यूड ऑफ द करंट मतलब मैक्सिमम करंट की वैल्यू निकालना है। तो अगर तुम देखोगे मैक्सिमम करंट इसमें निकालोगे, सबसे पहले एक कॉयल बना लो। ये जो कॉयल है रोटेट कैसे कर रहा है ये पहले समझो। ये जो circular coil है, this is the circular coil, इसमें जो है करंट फ्लो होगा। तो इसमें करंट मान लेते हैं मैं ऐसे फ्लो होगा, ऐसे just random for your understanding. तो अगर इसमें करंट ऐसे फ्लो हो रहा है तो सबसे पहले एक्सिस ऑफ द कॉयल समझते हैं, और जो जिस एक्सिस के बाद रोटेशन हो रहा है वो डायमीटर है और वो मैग्नेटिक फील्ड के परपेंडिकुलर है। तो यहाँ से ये ये वाली जो एक्सिस है डायमीटर ये ले लेता हूँ, this is the diameter of the coil, और ये डायमीटर इसके अबाउट रोटेशन हो रहा है, ऐसे रोटेट करेगा। और ये जो ये जो डायमीटर है वो मैग्नेटिक फील्ड बी के परपेंडिकुलर है, ठीक है ना। ये वाली चीज़ समझ में आया। तो बी के यहाँ से परपेंडिकुलर है तो आ, इस डायमीटर के अबाउट रोटेशन हो रहा है, ठीक है ना। मतलब अगर किसी भी इंस्टेंट अगर कॉयल मुझे ऐसे दिखेगा तो मैग्नेटिक फील्ड अगर ये डायमीटर हो गया तो ये अपनी मैग्नेटिक फील्ड हो गई, तो इस एक्सिस के अबाउट रोटेशन होगा, कॉयल ऐसे अंदर अंदर ऐसे घूमेगा, ठीक है ना। बात आ रहा समझ में। तो इसमें जो मैक्सिमम करंट है, मैक्सिमम जो है एम्पलीट्यूड ऑफ द करंट, मतलब आई नॉट मैक्सिमम करंट की वैल्यू निकालनी है। तो देखो सिंपल सी बात है, अगर मुझे इस कॉयल में करंट की वैल्यू निकालनी है मैक्सिमम करंट, तो introduce E maximum voltage upon resistance of the coil. अगर ये लॉजिक मैं लगा दूंगा, ये लॉजिक लगा दूंगा तो ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा, क्योंकि रेजिस्टेंस यहाँ से दिया हुआ है पाई आर स्क्वायर, ठीक है। तो इंट्रोड्यूस ई एम एफ निकालो मैक्सिमम। तो मान लेते हैं अगर ये कॉयल घूमता है तो किसी भी इंस्टेंट एंगल थीटा है, तो इंट्रोड्यूस ई एम एफ की मैग्नीट्यूड आ जाएगी d phi over d t, और d phi over d t को मैं लिख सकता हूँ phi is equal to B A नंबर ऑफ टर्न्स और कॉस थीटा, और थीटा को मैं लिख सकता हूँ जब ये घूम रहा है तो बी और D T B A N और कॉस थीटा को मैं ओमेगा टी लिख सकता हूँ, ठीक है ना। तो यहाँ से जो इंट्रोड्यूस ई एम है, जो कांस्टेंट है वो बाहर आ जाएंगे, तो बी ए एन बाहर आ जाएगा और डी ओवर डी टी इसका डेरिवेटिव, ठीक है ना, तो इसका डेरिवेटिव जो है कॉस ओमेगा टी बच जाएगा। कॉस ओमेगा टी का डेरिवेटिव जो आएगा वो आ जाएगा बी ए एन ओमेगा और यहाँ से साइन ओमेगा टी, तो जो इंस्टेंटेनियस वोल्टेज आ गया वो आ जाएगा बी ए एन यहाँ से omega sine omega T. This is the instantaneous voltage develop in the loop as a function of time, ठीक है ना। तो ये वाली जो हमें डेवलप हो गई है ये, अब हमें चाहिए मैक्सिमम वोल्टेज, तो यहाँ से जो मैक्सिमम वोल्टेज की वैल्यू आ जाएगी, ये जब साइन की वैल्यू मैक्सिमम होगी, ठीक है, साइन की वैल्यू मैक्सिमम प्लस वन होगी, ठीक है, तो मैक्सिमम वोल्टेज आएगी बी ए एन ओमेगा। लेकिन यहाँ पे फ्रीक्वेंसी दिया है तो two pi frequency B A N में लिख लेता हूँ। This is the maximum voltage develop in the loop. इसको क्या करना है, इस वाले इक्वेशन में रख देना है और उसके बाद जस्ट वैल्यू ले लेना है और ये सोल्यूशन हो जाएगा। तो अब मैं इसमें अगर रखता हूँ तो सबसे पहले जो आई आ जाएगा, मैक्सिमम करंट जो आ जाएगा, maximum voltage two pi frequency B A N और resistance R, this is the maximum current develop. अब हमें एल्जेब्रा तो नहीं चाहिए ना, तो हमें नंबर रखना है, तो टू यहाँ से पाई को पाई रहने देता हूँ, फ्रीक्वेंसी रिवोल्यूशन पर मिनट है तो रिवोल्यूशन पर सेकंड के लिए टू हंड्रेड डिवाइडेड बाई सिक्सटी कर दूंगा, तो ये आ जाएगा two hundred divided by sixty. This is the revolution per second. और मैग्नेटिक फील्ड यहाँ से दिया हुआ है, मैग्नेटिक फील्ड बी कितना है, टेन की पावर माइनस टू, तो यहाँ से टेन की पावर मैग्नेटिक फील्ड की वैल्यू टेन की power minus two, area pi R square, ठीक है, पाई आर स्क्वायर। यहाँ से radius of the coil thirty centimetre दिया है, तो पाई आर स्क्वायर मतलब थर्टी मल्टीप्लाइड बाई थर्टी और टेन की power minus four pi R square. Number of turns area हो गया, नंबर ऑफ टर्न्स कितना था, नंबर ऑफ टर्न्स इसमें जो नंबर ऑफ टर्न्स जो दिया था वो बताया नहीं, तो मैं वन ले लेता हूँ, नंबर ऑफ टर्न्स वन ही रहा होगा, सिंगल कॉयल था। और रेजिस्टेंस यहाँ से दिया है पाई स्क्वायर, तो रेजिस्टेंस यहाँ से पाई स्क्वायर। अब एक काम करना, इसको सॉल्व करना, पाई स्क्वायर ने पाई स्क्वायर को यहाँ से ख़त्म कर दिया, और जब इसको सॉल्व करोगे तो ये थ्री से ये टू टाइम्स में कट जाएगा, और एक जीरो से ये जीरो कट गया, ये टू से ये टू कट गया, तो टेन इधर बचा, मतलब ट्वेंटी इधर बचा, और इधर बचा तुम देखोगे पाई ख़त्म हो गए, ट्वेंटी इधर बचा, और ये थ्री हंड्रेड अपना इधर बच गया, और टेन की पावर माइनस सिक्स इधर बच गया, ठीक है ना। तो अगर अब तुम फाइनली यहाँ पर तुम देखोगे यहाँ से पाई स्क्वायर, हाँ पाई स्क्वायर अगर तुम देखोगे तो सिक्स यहाँ से आ जाएगा, सिक्स इंटू टेन की पावर वन थाउजेंड और टेन की पावर माइनस यहाँ से सिक्स, मतलब सिक्स इंटू टेन की पावर माइनस थ्री, मतलब six milli ampere is the maximum current develop. तो सिक्स मिली एम्पियर मतलब अपना सी ऑप्शन सही हो जाता है। Thank you.